Assalamu alaikum my dear student, हम reading comprehension कर रहे हैं chapter 3, the journey of chocolate. आपको पता है कि chocolate जो है, उसके pods होते हैं, जो trees पे उखते हैं, वहाँ से उनको सुखाया जाता है, फिर उनको grind किया जाता है, फिर mix किया जाता है, फिर उनको chocolate में उनकी packing की जाती है. तो हमारी जिन्दगी जो है, हम पैदा होते हैं, फिर school जाते हैं, फिर हम काम करते हैं, और फिर दुनिया से रुकस्त हो जाते हैं, तो ये जिन्दगी एक सफर है, इसको अच्छी तरह गुजारना चाहिए, सच के साथ. अल्ला ताला से हम दौा करते हैं कि अल्ला हमें सीधा रस्ता दिखा, और वो सीधा रस्ता कैसे हमें दिखता है, जब हम कुरान मजीद को तरज्मे के साथ पढ़ते हैं. तो हमें हर हाल में सच बोलना चाहिए ताकि हमारा सफर जो है वो अच्छे तरीके से गुजरे हम अपने सबक की तरफ आते हैं Where do the coca flowers grow? coca flowers जो हैं वो कहां पे उगते हैं? हम पहले lesson में देखा है कि आम तोर पे जो आम दरखत होते हैं उनके flowers फूल जो होते हैं वो शाखों पे उगते हैं लेकिन coca flowers जो होते हैं वो दरखत के तने पे उगते हैं जैसे आपके तस्वीर में देख रहे हैं coca flowers grow on the trunk ये इसका सही जवाब है next question है how many seeds does a pod contain? pod जो है वो फली को कहते हैं और एक फली में कितने seeds होते हैं फली के अंदर होते हैं और एक फली में 20 to 30 seeds होते हैं there are 20 to 30 seeds in a pod ठीक है next question है what are nibs? nibs किन को कहते हैं? ये nibs हैं the shell of the cocoa beans is cracked and remaining part is called nibs which is edible यानी खाने के लाइक होता है cocoa beans के shell को तोड़ा जाता है उसके अंदर से जो चीज निकलती है उसको nibs कहते हैं question है fill in the blanks with the correct option आपने खाली जगा को पूर करना है सही option के साथ तो पहला है historian कहते है history लिखने वाले को मौरख को और question है historian say chocolate has been famous for almost 10 years तो इसके अंदर जो options हैं वो हैं hundred years thousand years fifty years and two hundred years तो हमने book में पढ़ा था कि the chocolate is famous for almost two thousand years ठीक है यह इसका correct option है next cocoa tree आप देख रहे हैं यह cocoa tree है chocolate comes from dash trees in its raw form option है हमारे पास grapes, banana, mango and cocoa तो grapes जो है वो बेल पे लगते हैं और इस तरह उनके गुच्चे हैं नहीं करते हैं banana trees जो है वो इस तरह से banana tree पे लगते हैं और mango tree एक बड़ा tree होता है जिसके उपर mango लटक रहे होते हैं तो इसका सही answer है cocoa trees in its raw form chocolate comes from cocoa trees in its raw form अपनी original हालत में chocolate cocoa trees से हासल की जाती है नहीं करते हैं नहीं करते हैं chocolate came to Spain in the dash आप देख रहे हैं कि यह Spain जो है वो योरप का एक हिस्सा है योरप एक बरे आजम है और options हैं हमारे पास तर्टीन हंडर्स ट्वैल्स फिफटीन और फोर्टीन तो chocolate came to Spain in the फिफटीन यह इसका सही answer है next है chocolate जो है यह अच्छी खुराक है इसमें अगर आप एक बार लें एक आउसका तो उसमें fat है 13.6 gram 2.6 gram fiber है 1.8 gram protein है 25 gram carbs carbohydrate है और इसकी 216 calories होती है इसके अलावा chocolate के अंदर vitamin B12 और iron होता है तो question है chocolate are a good source of dash and minerals तो इसमें good source of vitamins, carbohydrate, calcium and protein तो calcium और iron minerals में आते हैं और it is a good source of vitamins and minerals तो यहां पे dash में vitamins आएगा हमें हमेशा सच बोलना चाहिए और अल्लाव ताला की सची किताब कुरान मचीद को तर्जमें से पढ़ना चाहिए उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें झाड़ सकत किता चाहिए